नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel Guruji special classes में। मैं हूं निमाई साना, आपके समक्ष उपस्थित हूं साइंस विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं मापन एवं मात्रक टॉपिक पर बेस्ड प्रैक्टिस सेट वन के बारे में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि लास्ट क्लासेस के माध्यम से हमने मापन एवं मात्रक टॉपिक को बहुत अच्छे से कवर करने की कोशिश की। उम्मीद करता हूं कि सभी पॉइंट आपको ईजिली क्लियर हो पाए होंगे, आप जान पाए होंगे कि मापन एवं मात्रक के अंतर्गत कौन-कौन से पॉइंट बनते हैं, जैसे कि आपकी दिशा एवं परिमाण के आधार पर राशियां कितने प्रकार की होती हैं, जैसे अदिश राशियां क्या होते हैं, सदिश राशियां क्या होते हैं। इसके बाद आपने जाना उत्पत्ति के आधार पर राशियां कितने प्रकार की हैं, यानी मूल राशियां कौन-कौन सी हैं, संपूरक या पूरक राशियां कौन-कौन सी हैं। इसके बाद व्युत्पन्न राशियों के बारे में आपने जाना। इसके बाद आपने मात्रकों की पद्धतियों के बारे में जाना कि वर्तमान समय में हम जिनका प्रयोग करते हैं वो किसके अंतर्गत मेजर किया जाता है, यानी कि वो कौन सा यूनिट सिस्टम है जिसके अंतर्गत हम मात्रकों को पढ़ते हैं और उनसे रिलेटेड किस तरीके के प्रश्न आपके वनडे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बनते हैं, उन सभी पॉइंटों को कवर करने की कोशिश की है। उम्मीद करता हूं कि वो सभी पॉइंट आपको इजीली क्लियर हो पाए होंगे। आज की क्लास में हम इस टॉपिक पर बेस्ड प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे और इसके अंतर्गत हम उन सिलेक्टेड प्रश्नों को सॉल्व करेंगे जो कहीं ना कहीं आपके वनडे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आए हुए प्रश्न होंगे। जिस भी एग्जाम में विज्ञान विषय वस्तु रहा होगा और विज्ञान के अंतर्गत आपका भौतिक विज्ञान रहा होगा और भौतिक विज्ञान में मापन एवं मात्रक जो है वो बेस ऑफ फिजिक्स कहलाता है, जिसके अंतर्गत यहाँ से प्रश्न हर बार पूछे जाते हैं और आपके super tet एग्जाम्स में उनहत्तर हज़ार में भी एक प्रश्न पूछा जा चुका है। तो हम उन्हीं सिलेक्टेड प्रश्नों को सॉल्व करेंगे जो कहीं ना कहीं आपके वनडे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आए हुए हैं और सिर्फ और सिर्फ मापन एवं मात्रक टॉपिक पर बेस्ड है। तो उम्मीद करता हूं कि आपने कंटेंट को बहुत अच्छे से कवर किया होगा, अच्छे से रिवाइज किया होगा और इसके बाद आप इस प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे, मतलब एक टेस्ट लगाएंगे और उस टेस्ट में देखेंगे कि आपने मापन एवं मात्रक को कितने अच्छे से कवर किए हैं, क्या आपने जो कंटेंट पढ़े हैं वो आपके लिए हेल्पफुल है, उनसे रिलेटेड प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं या फिर नहीं पूछे जाते हैं। अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा कि आपके इस प्रैक्टिस सेट में कितना स्कोर रहा है और आपको कैसा लगा ये क्वेश्चनों का कलेक्शन, वो भी ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और जानते हैं आज की क्लास का यानी प्रैक्टिस सेट वन का फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपसे कहता है कि कार्य का मात्रक है, यानी कि आपसे सीधा सीधा सिंपल क्वेश्चन पूछा गया है कि कार्य का मात्रक क्या है। ऑप्शन ए कहता है जूल, ऑप्शन बी कहता है न्यूटन, ऑप्शन सी कहता है वाट और ऑप्शन डी कहता है डाइन। तो आपको बताना है कि कार्य का मात्रक क्या होता है। तो आप जानते हैं कि कार्य का मात्रक होता है आपका जूल, क्योंकि आपको पता है कि जो न्यूटन है ये बल का मात्रक है एसआई में, और जो डाइन है ये भी बल का मात्रक है लेकिन ये सीजीएस पद्धति में है, और जो वाट है ये आपकी शक्ति का मात्रक है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो बी सी डी और ऑप्शन नहीं हो सकता। और आपको सिंपल सी बात पता है कि कार्य का मात्रक, ऊर्जा का मात्रक और ऊष्मा का मात्रक जूल होता है। अगर आपने कंटेंट को बहुत अच्छे से कवर किया होगा तो ये सभी प्रश्न आपके लिए बहुत ही आसान होंगे और बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाले हैं।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर टू आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर टू आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि प्रकाश वर्ष किसकी इकाई, यानी कि सीधा सीधा आपसे सिंपल सा प्रश्न पूछा गया है कि जो प्रकाश वर्ष है उसकी इकाई क्या है, यानी कि किसके मापन के लिए हम प्रकाश वर्ष का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन ए कहता है दूरी, ऑप्शन बी कहता है समय, ऑप्शन सी कहता है प्रकाश और ऑप्शन डी कहता है धारा। तो आपको बताना है कि प्रकाश वर्ष जो इकाई है वो किसकी है। तो आपने कंटेंट में बहुत अच्छे से पढ़ा होगा कि प्रकाश वर्ष का उपयोग हम लंबाई या दूरी के मात्रक के रूप में करते हैं, यानी कि प्रकाश वर्ष जो इकाई है वो आपकी दूरी का है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर ए। और आप ये भी जानते होंगे कि प्रकाश वर्ष यानी एक प्रकाश वर्ष का जो मान होता है वो होता है आपका नौ पॉइंट चार छः गुना दस की पावर पंद्रह मीटर, यानी कि एक प्रकाश वर्ष का ये मान है और इसका प्रयोग हम किसके लिए करते हैं, लंबाई या दूरी के मापन के लिए करते हैं। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर थर्ड आपसे पूछता है कि एक नैनो सेकेंड में होता है, यानी कि एक नैनो सेकेंड में कितना हो, सेकेंड होता है ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए कहता है दस की पावर माइनस छः सेकेंड, ऑप्शन बी कहता है दस की पावर नौ सेकेंड, ऑप्शन सी कहता है दस की पावर माइनस तीन सेकेंड और ऑप्शन डी कहता है दस की पावर माइनस नौ सेकेंड। तो आपको बताना है कि एक नैनो सेकेंड में कितने सेकंड होते हैं। तो स्टूडेंट्स घातांकी मात्रक के अंतर्गत हमने पढ़ा कि जो आपके घातांकी मात्रक होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक धनात्मक घातांकी मात्रक और दूसरे ऋणात्मक। तो ऋणात्मक घातांकी मात्रक के अंतर्गत हमने पढ़ा दस की पावर माइनस एक को डेसी, दस की पावर माइनस दो को सेंटी, दस की पावर माइनस तीन को मिली, दस की पावर माइनस छः को माइक्रो, दस की पावर माइनस नौ को नैनो। तो यहाँ से सीधा सीधा आपसे पूछा गया है कि एक नैनो सेकेंड का मान कितना होता है, तो आपको बताना है ऑप्शन नंबर डी दस की पावर माइनस नौ सेकेंड होता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपसे पूछता है कि एक एंगस्ट्रम में कितने मीटर होते हैं, यानी कि सिंपल सा प्रश्न आपसे पूछा गया है कि जो एक एंगस्ट्रम होता है उसमें कितने मीटर होते हैं। तो इसके बारे में भी मैंने आपको बता रखा है। ऑप्शन ए कहता है दस की पावर माइनस दस मीटर, ऑप्शन बी कहता है दस की पावर दो मीटर, ऑप्शन सी कहता है दस की पावर दस मीटर और ऑप्शन डी कहता है दस की पावर सात मीटर। तो स्टूडेंट्स आप इजीली पहुंच पाए होंगे, लेकिन बहुत से विद्यार्थी क्या करते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं, दस की पावर माइनस दस है या फिर दस की पावर दस है, और एग्जामिनर आपके कंफ्यूजन के लिए ही ये दो ऑप्शन आपके सामने रखते हैं, क्योंकि अगर आपने पढ़ा है एंगस्ट्रम को तो, तो आप इजीली बता सकते हैं, लेकिन अगर आपने ध्यान से नहीं पढ़ा तो आप ऑप्शन में कंफ्यूज हो सकते हैं कि दस की पावर प्लस दस था या दस की पावर माइनस दस। तो इसके लिए ज़रूरी होता है कि जो भी चीज़ आप पढ़ते हैं उनको ध्यान से पढ़ें और उसको बार बार रिवाइज करें, क्योंकि जब आप रिवाइज करते हैं तब आपको कॉन्फिडेंस मिलता है। तो एक एंगस्ट्रम का जो मान होता है ये मैंने आपको बता रखा है कि एक एंगस्ट्रम को हम कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका मान होता है दस की पावर माइनस दस मीटर। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए।
चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर फाइव आपसे कहता है स्टूडेंट्स की सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए और सूची के नीचे
तो दिए गए कुट का प्रयोग कर, स्टूडेंट थोड़ा सा टाइपिंग एरर है यहाँ पर, ये हो जाएगा आपका प्रयोग, तो प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए।
यानी कि क्वेश्चन नंबर फाइव में आपसे पूछा गया है कि जो आपकी सूची फर्स्ट है उसको सूची सेकंड के साथ आपको सुमेलित करना है, यानी कि मैच करना है और सूची के नीचे दिए गए कुट के कुट का प्रयोग कर, यानी कि जो कुट आपको दिया गया है नीचे उसका आपको प्रयोग करना है और सही उत्तर को आपको चुनना है। यानी कि ये आपका फर्स्ट सूची है स्टूडेंट्स और ये आपका सेकंड सूची है। तो फर्स्ट सूची को सेकंड सूची से आपको मिलान करना है और उसके बाद जो कुट है यानी कि ऑप्शन आपका है ये नीचे का, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा मैच जो है वो बिल्कुल परफेक्ट है यानी कि सही है, तो आपको यहाँ पर बताना है। तो ऑप्शन ए में दिया गया है उच्च वेग, तो उच्च वेग का मात्रक आपके सामने दिया है एक मैक। ऑप्शन बी है आपका तरंग दैर्ध्य, इसके सामने दिया गया है एंगस्ट्रम। ऑप्शन सी है आपका दाब और इसके सामने दिया गया है पास्कल, और ऑप्शन डी है ऊर्जा और इसके सामने दिया गया है जूल। तो आपको बताना है ये आपका जो है सूची फर्स्ट है और ये आपका है सूची सेकंड। तो सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को मिलान करना है और उसके हिसाब से आपको कुट में यानी कि option A B C D को चूज़ करना है। ये आपके ऑप्शंस हैं जिनको चूज़ करना है, लेकिन ये सूची फर्स्ट और सूची सही मिलान होने चाहिए। तो आपको पता होना चाहिए, यानी कि सीधा सीधा मापन एवं मात्रक से ये प्रश्न आपका पूछा गया है। और स्टूडेंट्स इस तरीके के जो प्रश्न होते हैं वो आपके पीसीएस लेवल में पूछे जाते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस तरीके के प्रश्न भी आपके super tet एग्जाम्स में बन सकता है और अगर इस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं तो इससे आपको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चंस को छांटना बहुत ही आसान होता है। अगर आपको एक या दो पॉइंट भी सही से पता हो तो आप इजीली सही कोट तक पहुंच सकते हैं। तो स्टूडेंट देखिए ऑप्शन ए में कहता है उच्च वेग, यानी कि वेग को जब आप मापते हैं, यानी कि उच्च वेग जो होता है उसका मापन जब हम करते हैं तो वो मैक में करते हैं, बिल्कुल सही बात है, ठीक। ऑप्शन बी है तरंग दैर्ध्य, तो तरंग दैर्ध्य जो है इसका मात्रक होता है आपका एंगस्ट्रम। अभी आपको पता है कि एंगस्ट्रम का मान दस की पावर माइनस दस मीटर है और ये सभी पॉइंट मैंने कंटेंट में आपको बहुत अच्छे से बता रखा है। तो तरंग दैर्ध्य का मात्रक एंगस्ट्रम बिल्कुल सही है। ऑप्शन सी कहता है दाब, और दाब का मात्रक भी आप पढ़ चुके हैं, दाब का मात्रक पास्कल होता है और ऊर्जा, ऊष्मा और कार्य का मात्रक आपका जूल होता है, यानी उच्च वेग का मात्रक भी आपका मैक होता है। तो अगर हम सूची फर्स्ट और सेकंड को मिलान करेंगे तो ए बी सी डी का जो सही क्रम होगा वो एक दो तीन चार होगा। तो ऑप्शन ए कहता है दो एक तीन चार, जो बिल्कुल भी नहीं हो सकता। ऑप्शन बी कहता है एक दो चार तीन, तो ये भी नहीं हो सकता। ऑप्शन सी कहता है एक दो तीन चार, यानी बिल्कुल राइट है ये। और ऑप्शन डी भी आपका नहीं हो सकता, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर सी। उम्मीद करता हूं कि आप भी क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक इजीली पहुंच पाए होंगे। स्टूडेंट्स, अगर आपको थोड़ा बहुत भी पता हो, जैसे उच्च वेग का अगर आपको नहीं भी पता, एक मिनट के लिए आप कंफ्यूज हो जाते हैं, तो तरंग दैर्ध्य का आपको पता होगा एंगस्ट्रम होता है, और दाब का मैंने आपको बता रखा है पास्कल होता है, और ऊर्जा का भी बताया हुआ है जूल होता है। तो इन तीनों के हिसाब से भी आप इजीली पहुंच सकते हैं। लेकिन उच्च वेग जो है इसका मात्रक होता है आपका मैक, और इसको भी मैंने आपको बता रखा है जब मैंने आपको कुछ अन्य प्रमुख मात्रक पढ़ाए थे, जिसमें बल का एसआई मात्रक, सीजीएस मात्रक, दाब का, ऊष्मा ऊर्जा कार्य का मैंने बताया था, तो उस दौरान मैंने आपको बताया था पराध्वनिक गति। तो पराध्वनिक गति का जो मात्रक होता है वो मैक होता है, लेकिन यहाँ पर उन्होंने नाम चेंज किया है। पराध्वनिक गति का मतलब होता है स्टूडेंट्स एक मैक, एक मैक संख्या का जो मान होता है वो होता है लगभग 1200 किलोमीटर प्रति घंटा, जिसे हम 324 मीटर पर सेकंड के मान से भी नापते हैं। तो इसको एक मैक बोलते हैं और इसका प्रयोग हम उच्च वेग के मापन के लिए करते हैं या पराध्वनिक गति के मापन के लिए करते हैं। तो उस हिसाब से भी उच्च वेग का मात्रक मैक होता है। अगर आपको एग्जैक्टली नहीं भी पता है, बाकी तीनों का पता होगा, तो उस हिसाब से भी आप क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक इजीली पहुंच सकते हैं। और इस तरीके के प्रश्न स्टूडेंट्स आपके पीसीएस आईएएस के एग्जाम में भी पूछे जाते हैं और ऐसे प्रश्नों को करना बहुत ही आसान होता है। अगर आपने कंटेंट को बहुत अच्छे से कवर किया होगा, अच्छे से रिवाइज किया होगा, तो ये प्रश्न आपके लिए बहुत ही आसान होगा। आप बहुत जल्द ही इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे कहता है कि ताप के सेल्सियस पैमाने पर परम शून्य ताप होता है, यानी कि ताप का जो सेल्सियस पैमाना है, यानी सेंटीग्रेड भी हम जिसको बोलते हैं, इस पर परम शून्य ताप कितना होता है ये आपसे पूछा गया। ऑप्शन ए कहता है zero degree Celsius, option B कहता है बत्तीस डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन सी कहता है सौ डिग्री सेल्सियस और ऑप्शन डी कहता है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। तो स्टूडेंट्स परम शून्य जो तापमान होता है इसको हम ज़ीरो केल्विन बोलते हैं और ज़ीरो केल्विन या फिर अगर सेंटीग्रेड पर हम बात करें तो होता है माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट सिक्सटीन डिग्री सेल्सियस। तो अगर आपसे कभी भी परम शून्य तापमान पूछा जाए तो आपको बताना है, अगर ऑप्शन में ज़ीरो केल्विन है तो ज़ीरो केल्विन के साथ जाना है और अगर सेल्सियस में दिया हुआ है तो वो है माइनस के दो सौ तिहत्तर पॉइंट सोलह डिग्री सेल्सियस जो परम शून्य तापमान होता है। तो अगर हम ऑप्शंस के अकॉर्डिंग देखेंगे तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है स्टूडेंट्स, इस तरीके के प्रश्न आपके super tet एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर सेवन आपसे कहता है कि पारसेक इकाई है, यानी कि जो पारसेक होता है स्टूडेंट्स ये इकाई है यानी कि यूनिट है, तो किसकी यूनिट है ये आपसे पूछा गया। ऑप्शन ए कहता है दूरी की, ऑप्शन बी कहता है समय की, ऑप्शन सी कहता है प्रकाश की चमक की और ऑप्शन डी कहता है चुंबकीय बल की।
तो अगर आपने कंटेंट को बहुत अच्छे से कवर किया होगा तो आप इजीली पहुंच पाए होंगे, क्योंकि जो दूरी की सबसे बड़ी इकाई है उसको हम पारसेक कहते हैं और दूरी की जो सबसे छोटी इकाई है उसको हम एक फर्मी मीटर कहते हैं। तो एक फर्मी मीटर का मान होता है दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर और जो पारसेक का मान होता है स्टूडेंट्स वो होता है आपका तीन पॉइंट जीरो आठ तीन गुना दस की पावर सोलह मीटर और यह दूरी की सबसे बड़ी इकाई है। लेकिन क्वेश्चन में आपसे ये नहीं पूछा गया है, आपसे पूछा गया है कि पारसेक इकाई है। तो पारसेक जो इकाई है वो ऑप्शन हो जाएगा ए का कि दूरी की इकाई है पारसेक, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर ए। उम्मीद करता हूं कि आप भी क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर एट आपसे कहता है कि एक प्रकाश वर्ष में कितनी दूरी होती है, यानी कि सिंपल सा प्रश्न आपसे पूछा गया है कि एक प्रकाश वर्ष में कितनी दूरी होती है, यानी कितनी डिस्टेंस होती है। ऑप्शन ए कहता है तीन गुना दस की पावर आठ किलोमीटर, ऑप्शन बी कहता है नौ पॉइंट चार छः गुना दस की पावर दस किलोमीटर, ऑप्शन सी कहता है नौ पॉइंट चार छः गुना दस की पावर बारह किलोमीटर और ऑप्शन डी कहता है नौ पॉइंट चार छः गुना दस की पावर पंद्रह किलोमीटर। तो आपको बताना है कि एक प्रकाश वर्ष में कितनी दूरी होती है। तो आपको पता होगा कि एक प्रकाश वर्ष में आपने पढ़ा है नौ पॉइंट चार छः गुना दस की पावर पंद्रह मीटर, लेकिन यहाँ पर कहीं पर भी स्टूडेंट्स मीटर में ऑप्शन नहीं है। तो इसका मतलब अगर आप इसमें देखेंगे दस की पावर पंद्रह मीटर और एक मीटर में होते हैं दस की पावर माइनस के तीन किलोमीटर, तो अगर आप पंद्रह में से माइनस तीन करेंगे तो हो जाएगा दस की पावर बारह किलोमीटर। तो यही ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी कि एक प्रकाश वर्ष में जो दूरी होती है वो नौ पॉइंट चार छः गुना दस की पावर बारह किलोमीटर। और मैंने कंटेंट में आपको बता रखा है स्टूडेंट्स नौ पॉइंट चार छः गुना दस की पावर पंद्रह मीटर। और मैंने ये भी बताया हुआ है कि ये मीटर और किलोमीटर या फिर सेंटीमीटर में भी चेंजेस करते हैं, इसलिए आपको ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी हैं। तो सीधा सीधा बहुत सारे स्टूडेंट्स हो सकता है कि इस ऑप्शन के साथ गए होंगे, लेकिन वो गलत हो जाएंगे क्योंकि इन्होंने यहाँ पर मीटर में ना देकर किलोमीटर में दिया है और ऑप्शन भी उसी हिसाब से रखा है। यही एग्जामिनर का माइंडसेट होता है स्टूडेंट्स। अगर आप कंटेंट को रटते हैं तो ये समझ लीजिए कि आप गलती कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो रट कर अगर आप गए तो आप बिल्कुल गलत करके आएंगे और बाद में आपको पछतावा होगा। और अगर super-tet जैसे एग्जाम में आपके दस क्वेश्चन जो आपको पता है लेकिन आपने रटा हुआ है इस वजह से गलत किए, तो ये समझ लीजिए कि आप एग्जाम से बाहर हो जाएंगे। तो इसलिए आपको हर एक चीज़ को ध्यान से डिटेल में पढ़ना होगा, बार बार रिवीजन करना होगा, तभी आपको आत्मविश्वास मिलेगा और आप सही क्वेश्चंस करके आ पाएंगे। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ रहे हैं और जिस चीज़ पर मैं आपको फोकस करने के लिए कह रहा हूं उस चीज़ को भी समझ पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है।
तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे कहता है कि कौन सा तापमान सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट दोनों मापक्रमों में एक समान है। देखिए सिंपल सा प्रश्न आपसे पूछा गया है कि कौन सा तापमान है जिसमें सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट पैमाना दोनों समान होते हैं, यानी कि एक समान होते हैं, इक्वल होते हैं। ऑप्शन ए कहता है चालीस डिग्री, ऑप्शन बी कहता है सौ डिग्री, ऑप्शन सी कहता है माइनस सौ और ऑप्शन डी कहता है माइनस चालीस डिग्री। तो मैंने आपको कंटेंट में बार बार बताया है कि सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में एक मान ऐसा होता है जो हमेशा इक्वल आता है और वो होता है माइनस के चालीस डिग्री। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर टेन आपसे कहता है कि निम्न में से कौन सी एक सदिश राशि, यानी कि सिंपल सा प्रश्न आपसे पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी एक सदिश राशि है। तो मैंने आपको सदिश राशि और अदिश राशियों को कैसे छांटते हैं, किस तरीके से आपको पढ़ना होता है ताकि आप कंफ्यूज ना हो और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक ईजिली पहुंच पाए, वो तरीका भी मैंने आपको बताया हुआ है। अगर आपने वो क्लासेस बहुत अच्छे से देखे होंगे तो इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक आप इजीली पहुंच सकते हैं। ऑप्शन ए कहता है संवेग, ऑप्शन बी कहता है कार्य, ऑप्शन सी कहता है दाब और ऑप्शन डी कहता है ऊर्जा। आपको पता है सदिश राशियों के अंतर्गत आपके कुछ शब्द होते हैं जो व से स्टार्ट होते हैं और स एक आपका पॉजिटिव वर्ड होता है। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो स में से संवेग में से स को हटा देंगे तो इसकी स्टार्टिंग होगी वेग से और यह एक सदिश राशि के अंतर्गत आता है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा संवेग, यानी कि। और ऑप्शन बी अगर आप देखेंगे तो कार्य आपकी अदिश राशि है, ऊर्जा आपकी अदिश राशि और दाब भी आपकी अदिश राशि के अंतर्गत आते हैं। तो बचा हुआ ऑप्शन आपका है ए, जो संवेग और यह एक सदिश राशि है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर इलेवन आपसे कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा जड़त्व का माप है, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा, वो कौन सी मात्रा है जो जड़त्व का माप है, यानी कि जड़त्व की माप को दर्शाता है, जो जड़त्व का मापन करता है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए कहता है वेग, ऑप्शन बी कहता है त्वरण, ऑप्शन सी कहता है द्रव्यमान और ऑप्शन डी कहता है भार या फिर वजन। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सी मात्रा है जो जड़त्व की माप को दर्शाता है। तो जड़त्व की जो माप को दर्शाता है स्टूडेंट्स वो होता है आपका द्रव्यमान। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका द्रव्यमान। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपसे कहता है कि अदिश राशि है, यानी कि अदिश राशि कौन सी है ये आपको बतानी है। ऑप्शन ए कहता है ऊर्जा, ऑप्शन बी कहता है बल आघूर्ण, ऑप्शन सी कहता है संवेग और ऑप्शन डी कहता है उपयुक्त सभी। तो आपको बताने हैं कि इसमें से कौन सी राशि है जो अदिश राशि के अंतर्गत आते हैं। तो मैंने आपको ये कंटेंट के दौरान बताया है स्टूडेंट्स कि अगर किसी राशि के अंत में आघूर्ण आता है तो वो सदिश राशियों में आता है। इसका मतलब जो बल आघूर्ण है और बल की स्टार्टिंग भी ब से है, इसलिए यह एक सदिश राशि है। इसका मतलब ये तो आपकी सदिश राशि है। जो संवेग है वो भी आपकी एक सदिश राशि, इसका मतलब उपयुक्त सभी ऑप्शन नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पर जो ऊर्जा है वो एक अदिश राशि है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि बल आघूर्ण और संवेग आपकी सदिश राशियां हैं और ये दोनों अगर सदिश राशियां हैं तो इसका मतलब उपयुक्त सभी भी नहीं हो सकते, तो इसका मतलब बचा हुआ ऑप्शन आपका ए ही है।
जो आपकी अदिश राशियों के अंतर्गत आते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपसे कहता है स्टूडेंट्स, फिर से नेक्स्ट टाइप का ही क्वेश्चन है, जैसे अभी आपको क्वेश्चन नंबर फाइव में देखने को मिला। सूची फर्स्ट सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए, यानी कि आपको सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ मिलान करना है और सूचियों के नीचे दिए गए कुट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन करना है। यानी कि ये आपके पास सूची फर्स्ट है जिसमें चार पॉइंट है और ये आपकी सूची सेकंड है जिसमें चार पॉइंट है, इसका आपको मिलान करना है। तो आपको देखना है दूरी और इधर मात्रक है मोल कुलाम प्रकाश वर्ष बाट घंटा। तो आपको पता होगा स्टूडेंट्स की दूरी का जो मात्रक होता है वो प्रकाश वर्ष होता है। तो पहले ऑप्शन का जो राइट ऑप्शन है वो थ्री है। अगर आप इसमें कूट में देखेंगे तो बाकी सी और डी नहीं हो सकता क्योंकि इसमें चार और चार आ रहे हैं, इसलिए दोनों ऑप्शन गलत हो जाते हैं। तो ए और बी में आपको कन्फ्यूजन है, लेकिन आगे आपको ऑप्शन देखना होगा पदार्थ की मात्रा। तो पदार्थ की मात्रा का जो मात्रक होता है वो आपका मोल होता है। आपको पता है मूल राशियों के अंतर्गत हम सात मूल राशियों को पढ़ते हैं, जिसमें आपने एक राशि पढ़ा होगा पदार्थ की मात्रा, जिसका मात्रक होता है मोल। तो उस हिसाब से बी का आंसर हो जाता है वन। तो बी का आंसर अगर आप देखेंगे तो वन आपके ए वाले ऑप्शन में, बी वाले में नहीं है, इसका मतलब बी ऑप्शन भी गलत हो जाता है। तो बचा हुआ ऑप्शन आपका ए ही राइट है। लेकिन एक बार आप मैच कर सकते हैं अगर आपको सही से चेक करना है तो। विद्युत आवेश की मात्रा, आवेश की मात्रा आपको पता है कुलाम होता है, तो इसका मतलब सी का आपका ऑप्शन हो जाएगा टू, जो कि फर्स्ट ऑप्शन में है, सी का आपका टू है। और ऑप्शन डी है ऊर्जा, और ऊर्जा का जो मात्रक होता है स्टूडेंट्स वो होता है आपका वाट घंटा। तो इस हिसाब से भी अगर आप देखेंगे तो फोर्थ का ऑप्शन भी डी है। अगर आप चारों ही पॉइंट को मैच करेंगे तो जो सही मिलान होगा वो होगा तीन एक दो चार, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। इसलिए मैं आपको बताता हूं स्टूडेंट्स कि इस तरीके के प्रश्न आपको देखकर बहुत ज़्यादा डर लग सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन बहुत ही आसान होता है। अगर आपको चारों पॉइंट में से कोई भी दो या तीन ढंग से पता हो तो आप इजीली राइट ऑप्शन तक पहुंच सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी बहुत ही आसानी से पहुँच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 14 आपसे कहता है कि ल्यूमेन किसका मात्रक है, यानी कि ल्यूमेन जो है वो किसका मात्रक है, ये आपसे पूछा गया। ऑप्शन ए कहता है ज्योति तीव्रता का, ऑप्शन बी कहता है ज्योति फ्लक्स का, ऑप्शन सी कहता है उपयुक्त दोनों का, और ऑप्शन डी कहता है इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि ल्यूमेन जो मात्रक होता है वो किसका मात्रक होता है। तो इसको भी मैंने आपको बहुत बार बताया है स्टूडेंट्स, और कुछ अन्य प्रमुख मात्रकों के अंतर्गत भी मैंने आपको कुछ विशेष मात्रक बताए जो भौतिक विज्ञान के अंतर्गत स्पेसिफिक है, विशिष्ट है, जहां से मोस्टली एग्जाम्स में प्रश्न बनते हैं। तो ल्यूमेन जो मात्रक है स्टूडेंट्स वो ज्योति फ्लक्स का है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 15 आपसे कहता है कि मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई। देखिए जो हम यूनिट सिस्टम पढ़कर आए हैं स्टूडेंट्स, वो मात्रकों की पद्धति जिसके आधार पर हम तीन प्रकार के मात्रक पढ़ते हैं, एम के एस, सी जी एस और आपका होता है एफ पी एस। लेकिन जो पूरे विश्व में प्रचलित है वो आपका है एम के एस पद्धति, जिसको वर्तमान समय में एस I unit के नाम से जाना जाता है। ठीक।
तो हम जो भी चीज़ें पढ़ते हैं वो एसआई यूनिट सिस्टम के अंतर्गत पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ से आपसे पूछा गया है कि मात्रकों की जो अंतर्राष्ट्रीय पद्धति है यानी कि इंटरनेशनल पद्धति है, जो सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल है, ये कब लागू की गई है। तो ऑप्शन ए कहता है उन्नीस सौ उनहत्तर, ऑप्शन बी कहता है उन्नीस सौ इकहत्तर, ऑप्शन सी कहता है उन्नीस सौ तिरासी और ऑप्शन डी कहता है उन्नीस सौ इक्यानवे। ये प्रश्न भी स्टूडेंट्स आपके एग्जाम में पूछे गए हैं कि जो मात्रकों की पद्धति है यानी कि अंतर्राष्ट्रीय पद्धति है, इसको कब लागू किया गया है। तो ये क्वेश्चन आपके स्टूडेंट्स आरआरबी में पूछे जा चुके हैं और अगर आप कंटेंट को बहुत अच्छे से कवर करके आए हैं तो आप इजीली इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक पहुंच सकते हैं, क्योंकि यूनिट सिस्टम को मैंने डिटेल में बताया है और ये भी बताया है कि जो आपका एमकेएस पद्धति इसको एसआई बनाया गया सन 1971 में अंतर्राष्ट्रीय मापतौल विभाग के द्वारा। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर बी 1971 इस क्वेश्चन का राइट हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 16 आपसे कहता है कि एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप होता है, यानी कि जो एक स्वस्थ मनुष्य होता है स्टूडेंट्स, उसके शरीर का ताप यानी कि बॉडी का टेम्परेचर कितना होता है। ऑप्शन ए कहता है 37 डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन बी कहता है 37 डिग्री फ़ारेनहाइट, ऑप्शन सी कहता है 98.4 डिग्री सेल्सियस और ऑप्शन डी कहता है 98.4 केल्विन। तो आपको बताना है स्टूडेंट्स कि एक स्वस्थ मनुष्य के जो शरीर का तापमान होता है वो कितना होता है। तो ये भी हम तापमान के मात्रकों के अंतर्गत पढ़ चुके हैं और मैंने आपको बताया है कि जो शरीर का तापमान होता है वो सेल्सियस में कितना होता है, तो वो होता है आपका 36.9 डिग्री सेल्सियस, जो लगभग 37 डिग्री सेल्सियस होता है। अगर आप फ़ारेनहाइट पैमाने पर नापते हैं तो 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, कहीं कहीं पर 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट भी आपको देखने को मिलते हैं। और अगर आप केल्विन पैमाने पर देखेंगे तो 310 केल्विन होता है। और ये जो क्वेश्चन है स्टूडेंट्स फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में, ये दो बार यूपी टेट में पूछे जा चुके हैं, लेकिन केल्विन वाला कभी भी नहीं पूछा गया और मैंने हर तरीके से आपको बताया है, लेकिन इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक आपको पहुंचना है क्योंकि ये प्रश्न भी आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछा गया है। तो आपको ध्यान रखना है स्टूडेंट्स कि इस तरीके के क्वेश्चन जब भी आपसे पूछे जाते हैं तो वो किस तरीके से, देखिए आपको यहाँ पर ऑप्शन में फंसाया है। ऑप्शन ए कहता है thirty seven degree Celsius, option B कहता है 37 डिग्री फ़ारेनहाइट, तो ये बिल्कुल गलत ऑप्शन है। और 98.4 डिग्री सेल्सियस भी नहीं होता क्योंकि ये फ़ारेनहाइट में होता है, और 98.4 डिग्री केल्विन भी नहीं होता, ये भी फ़ारेनहाइट में होता है। तीनों ही ऑप्शन आपको एग्जामिनर ने गलत बना कर दिए हैं और एक ही ऑप्शन राइट है और इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका option number A 37 degree Celsius. और ये क्वेश्चन स्टूडेंट्स आपके यूपी टेट में पूछे जा चुके हैं और आपके फ़ारेनहाइट का क्वेश्चन भी आपके यूपी टेट 2018 में पूछा जा चुका है, लेकिन इस तरीके के प्रश्न आपके एग्जाम्स में super-tet में बन सकता है और हो सकता है कि आपको केल्विन में पूछ लिया जाए जो कि मैंने कंटेंट में आपको बता रखा है कि अगर स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान केल्विन पैमाने पर पूछे तो आपको बताना है 310 केल्विन। तो स्टूडेंट्स, आपको तैयारी इस तरीके से करनी है ताकि क्वेश्चंस को वो किसी तरीके से ऑप्शन को घुमाए, लेकिन आप बिल्कुल राइट ऑप्शन तक ईजिली पहुंच पाए। लेकिन इसके लिए ज़रूरी यह है कि आपको कंटेंट को बहुत अच्छे से कवर करना है, बार-बार उसको रिवाइज करना है और इस तरीके से आपको कंटेंट को कवर करने के तुरंत बाद प्रैक्टिस सेट को लगाना है। जो भी स्टूडेंट्स इस तरीके से हर एक टॉपिक को तैयार करेगा, super-tet में उनका सिलेक्शन निश्चित है, चाहे भर्ती अब आए या फिर आपके मार्च 2023 में आए या फिर 24 में आए, कभी भी आए आपका सिलेक्शन हर हाल में होगा, क्योंकि आप हर चीज़ को डिटेल में जानते हैं, समझते हैं। तो इसलिए आपको सही रणनीति, सही स्ट्रेटजी के साथ कार्य को करना होगा। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन प्रश्नों के राइट ऑप्शन तक इजीली पहुंच पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 17 आपसे पूछता है कि एक नैनोमीटर बराबर होता है, यानी कि एक नैनोमीटर किसके बराबर होता है। तो स्टूडेंट्स, एक नैनोमीटर को आपने पढ़ा होगा कि 10 की पावर माइनस नौ मीटर होता है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन आपको दिया है 10 की पावर माइनस नौ सेंटीमीटर, ऑप्शन बी दिया है 10 की पावर माइनस सात सेंटीमीटर, ऑप्शन सी दिया है 10 की पावर नौ सेंटीमीटर, ऑप्शन डी दिया है 10 की पावर माइनस छः सेंटीमीटर। तो आपको बताना है कि नैनोमीटर कितना होगा। ज़्यादातर स्टूडेंट्स ऑप्शन ए के साथ जाएंगे और यहीं पर इनका ऑप्शन हो जाएगा गलत। और स्टूडेंट जो रट्टा मार के पढ़ाई करेगा या जो ऊपर ऊपर से पढ़ेगा, सिर्फ क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेगा, वो गलत करके आएगा, क्योंकि उसे क्वेश्चंस देखने के बाद उसे आंसर याद हो जाते हैं, क्योंकि उसे लगता है कि ये क्वेश्चंस मैंने कहीं पर पढ़ा है। लेकिन एग्जामिनर इसी तरीके से आपके साथ गेम खेलेगा और अगर आप उनके गेम में फंस गए तो आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। क्योंकि आपको ध्यान रखना है कि जब मैंने आपको इस टॉपिक को पढ़ाया है तो मैंने आपको बताया है कि नैनोमीटर को यानी मीटर को सेंटीमीटर में कैसे चेंज करना है। स्टूडेंट्स आपको एक बात और बता दूं, जब आपका उनहत्तर हज़ार का एग्जाम हुआ था 2019 में, तो इस एग्जाम में लगभग चार साढ़े चार लाख बच्चों ने आवेदन किया था, यानी साढ़े चार लाख बच्चे इसमें बैठे थे और लगभग एक लाख चालीस हज़ार बच्चे इसमें क्वालिफाई हुए थे, ठीक। लेकिन इस बार अगर आपकी भर्ती आती है, चाहे वो तिरसठ हज़ार आए या पचास हज़ार आए, इक्यावन हज़ार आए, बच्चे लगभग बारह लाख के आसपास होंगे। तो इससे आयोग के ऊपर प्रेशर होगा कि वो एग्ज़ाम पेपर को सही से बनाए, सही से तैयार करे, ताकि बच्चे कम क्वालिफाई करें। अब वो सिलेबस से बाहर वो जा नहीं सकते, इसका मतलब वो सिलेबस से ही क्वेश्चंस बनाएंगे, लेकिन क्वेश्चनों में इसी तरीके के चेंजेस करेंगे। और ये कहीं ना कहीं आपके प्रीवियस ईयर में आए हुए प्रश्न ही है।
जिस भी एग्जाम में, चाहे वो आरआरबी का हो या फिर एनडीए का हो या फिर आपका सीडीएस का हो, पीसीएस का हो, आईएएस का हो, किसी भी तरीके से यूपी ट्रिपल एससी के एग्जाम में इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। ये उन्हीं previous year one day competitive exams में आए हुए प्रश्नों का कलेक्शन है। इसीलिए मैंने सबसे पहले आपको कंटेंट को डिटेल में बताया, ताकि आप कंटेंट को यदि अच्छे से कवर कर लेंगे तो क्वेश्चन आपसे किसी भी तरीके से आए आप राइट ऑप्शन तक ईजिली पहुंच सकते हैं। और यदि आप कंटेंट को अच्छे से कवर करते हैं प्लस क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं तो इसका मतलब आप 100% श्योर है कि आप इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी प्रश्न पूछा जाएगा उस प्रश्न के राइट ऑप्शन तक ईजिली पहुंच सकते हैं, यदि आप सतर्क हैं, अच्छे से आपने तैयारी की है तो। तो आपको ध्यान देना है कि इस तरीके से जब एग्जामिनर क्वेश्चंस पूछेगा तो मोस्टली स्टूडेंट्स क्या करेंगे कि पढ़ के तो आएंगे और ये बोलेंगे कि मेरे 10 क्वेश्चन गलत हो गए, मेरे 12 क्वेश्चन गलत हो गए। गलत उनके यही होते हैं क्योंकि वो चीज़ों को रटते हैं। जब आप 10 की पावर माइनस नौ मीटर लिखेंगे और इसको सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो एक मीटर में होते हैं 10 की पावर 2 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर मीटर हट जाएगा और आपका हो जाएगा 10 की पावर 2 सेंटीमीटर और माइनस दो और प्लस दो जब घाते ऐड होंगे तो हो जाएगा आपका 10 की पावर माइनस सात और सेंटीमीटर। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो एक नैनोमीटर में 10 की पावर माइनस नौ मीटर होते हैं और अगर आप सेंटीमीटर में देखेंगे तो 10 की पावर माइनस सात सेंटीमीटर होते हैं। इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। और इसी तरीके से स्टूडेंट्स एग्जामिनर आपके साथ गेम खेलेगा। अगर आप उनकी पकड़ में आ गए तो आप मोस्टली 8-9 क्वेश्चंस गलत करके आएंगे अगर आप रट कर जाएंगे। और अगर आप समझ कर जाएंगे, अच्छे से रिवीजन करेंगे, टॉपिक को अच्छे से एनालिसिस करेंगे, स्टडी करेंगे, पहले कंटेंट को अच्छे से कवर करेंगे, फिर प्रैक्टिस सेट लगाएंगे, तो कॉन्फिडेंस के साथ आप श्योर हो जाएंगे कि मेरे इतने क्वेश्चंस राइट है और मेरा सिलेक्शन होना ही होना है। तो इसी स्ट्रेटजी के साथ आपको तैयारी करनी है। अगर भर्ती आती भी है तो अभी भी आपके पास बहुत समय है, लगभग 5 से 6 महीने हैं। आप सही से तैयारी करेंगे तो आप इजीली अपना सिलेक्शन ले सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 18 आपसे कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। इसमें से कौन सा युग्म है जो सुमेलित नहीं है, यानी सुमेलित का मतलब मैच नहीं है, गलत है। ऑप्शन ए कहता है 1 किलोमीटर बराबर 10 की पावर 3 मीटर, बिल्कुल राइट है। ऑप्शन बी कहता है गीगामीटर बराबर 10 की पावर 9 मीटर, बिल्कुल राइट है। ऑप्शन सी कहता है 1 मेगामीटर बराबर 10 की पावर 6 मीटर, ये भी बिल्कुल राइट है। ऑप्शन डी कहता है 1 माइक्रोमीटर बराबर 10 की पावर माइनस तीन मीटर, जो कि गलत है, क्योंकि आपको पता है कि 1 माइक्रोमीटर में 10 की पावर माइनस छः मीटर होते हैं। और ये प्रश्न आपके उनहत्तर हज़ार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, मापन एवं मात्रक टॉपिक पर बेस्ड। तो इसीलिए यहाँ पर क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं, यानी कि कौन सा युग्म है जो गलत है। स्टूडेंट्स ऐसे प्रश्नों को आप तभी कर पाएंगे जब आपके पास डिटेल नॉलेज होंगे।
अगर आप रटेंगे तो ऐसे प्रश्न आप कभी नहीं कर सकते। तो एक माइक्रोमीटर में 10 की पावर माइनस छः मीटर होते हैं, लेकिन ऑप्शन कहता है 10 की पावर माइनस तीन मीटर, इसलिए ये ऑप्शन गलत है और यही ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है, क्योंकि आपसे पूछा गया है कि कौन सा युग्म यानी कौन सा जोड़ा सही नहीं है, तो सही नहीं है एक माइक्रोमीटर बराबर दस की पावर माइनस तीन मीटर। उम्मीद करता हूँ कि आप भी क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक ईजिली पहुँच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 19 आपसे कहता है कि तेल के एक बैरल लगभग किसके बराबर है, यानी कि जो तेल का एक बैरल होता है स्टूडेंट्स वो लगभग किसके बराबर है, यानी कि एक बैरल में कितने लीटर होते हैं। ऑप्शन ए कहता है 131 लीटर, ऑप्शन बी कहता है एक सौ उनसठ लीटर, ऑप्शन सी कहता है दो सौ सत्तावन लीटर और ऑप्शन डी कहता है 321 लीटर। तो आपको बताना है कि तेल के एक बैरल में लगभग कितने लीटर होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन भी आपको पता है, मैंने कंटेंट में आपको बताया है कि एक बैरल में एक सौ उनसठ लीटर होते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपसे कहता है कि निम्नलिखित में सदिश राशि है, निम्नलिखित में सदिश राशि कौन सी है ये आपको बतानी है। ऑप्शन ए कहता है वेग, ऑप्शन बी कहता है द्रव्यमान, ऑप्शन सी कहता है समय और ऑप्शन डी कहता है लंबाई। तो आपको बताना है इसमें से सदिश राशि कौन सी है। तो आपको इजीली पता होगा इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन, क्योंकि मैंने बता रखे हैं शॉर्ट मेथड्स के माध्यम से भी कि सदिश राशियों की छटाई हम ऐसे करते हैं, जो भी शब्द ज़्यादातर वैसे स्टार्ट होते हैं वो सदिश राशियों के अंतर्गत आते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वेग। वेग आपकी सदिश राशि है। इसके अलावा अगर आप द्रव्यमान को देखेंगे तो ये मूल राशि है और मूल राशि आपके सभी अदिश राशियों में आते हैं। लंबाई आपकी मूल राशि है, ये भी अदिश राशि है, और समय भी आपका मूल राशि है, ये भी अदिश राशि है। तो फिर भी अगर आप देखेंगे तो राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी वेग आपकी सदिश राशि है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर ए। उम्मीद करता हूं कि यहां तक जितने भी प्रश्न मैंने आपके साथ डिस्कस किए मापन एवं मात्रक टॉपिक पर बेस्ड, उन सभी प्रश्नों के राइट ऑप्शन तक आप इजीली पहुंच पाए होंगे। अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा कि आपके इस प्रैक्टिस सेट में कितने स्कोर बने हैं, आपने मापन और मात्रक को कितने अच्छे से तैयार किए हैं और क्वेश्चंस आपको किस तरीके से लगे हैं। और यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस मैंने आपको कवर कराए, ये सभी प्रश्न आपके किसी ना किसी वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आए हुए हैं, चाहे वो रेलवे ग्रुप डी में आया हुआ हो या फिर रेलवे एनटीपीसी में हो या फिर आपके पीसीएस में भी कुछ क्वेश्चंस है जो आए हुए हैं, आईएएस में भी क्वेश्चंस है जो आए हुए हैं, और इसके अलावा आपके यूपी पीसीएस, छत्तीसगढ़ पीसीएस, इस तरीके के एग्जाम्स में, इस तरीके के वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, यूपी टेट में इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं जो आपके मापन एवं मात्रक के अंतर्गत आते हैं। उन्हीं सभी प्रश्नों का कलेक्शन है।
बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है स्टूडेंट्स। अगर आप स्टूडेंट्स इस तरीके से तैयारी करते हैं, पहले आप टॉपिक के कंटेंट को बहुत अच्छे से कवर करते हैं, फिर उस पर बेस प्रैक्टिस सेट सॉल्व करते हैं और वो प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चंस होंगे जो आपके प्रीवियस ईयर में आएंगे, तो मुझे नहीं लगता एक भी प्रश्न आपके super tet एग्जाम्स में बाहर जाएगा। और अगर आप इस तरीके से हर एक टॉपिक को अच्छे से कवर करते हैं तो super tet में आप साइंस विषय वस्तु में से 10 में से 10 क्वेश्चन ईजिली मार्क कर सकते हैं और वहीं से आपका सिलेक्शन का फैक्टर भी तैयार होगा। क्योंकि आपको पता है स्टूडेंट्स, पिछले उनहत्तर हज़ार एग्जाम में जो क्वेश्चंस का लेवल रहा है वो ज़्यादा टफ आपके साइंस में रहे हैं और साइंस में ज़्यादातर बच्चों के क्वेश्चंस गलत गए, किसी के 10 में से 4 आए, किसी के 5 आए, किसी के 3 आए। मोस्टली जो क्वेश्चंस गलत गए हैं, अगर आप पेपर उठाकर देखेंगे तो मोस्टली बच्चों के साइंस में स्कोर कम रहे हैं। और अगर आप 10 में से 10 स्कोर करना चाहते हैं तो यही स्ट्रेटजी आपके लिए बेस्ट है। अगर आप इस तरीके से स्टडी करते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आपके 10 में से 10 से कम आएंगे। लेकिन फिर भी आपको कंसिस्टेंसी के साथ हर एक टॉपिक को कवर करना होगा, उसके प्रॉपर नोट्स बनाने होंगे और हर एक प्रैक्टिस सेट को लगाना होगा। यदि इस तरीके से स्ट्रेटजी के साथ आप तैयारी करते हैं तो आप इजीली 10 में से 10 स्कोर साइंस में कर सकते हैं और वहीं से आपका सिलेक्शन भी हो सकता है। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और मैं जिस चीज़ को आपको महत्व देने की बात कर रहा हूं उस चीज़ को भी आप समझ पा रहे होंगे। लेकिन फिर भी अगर इन प्रश्नों से रिलेटेड आपके माइंड में कोई डाउट बनता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। और अपना स्कोर ज़रूर बताएं कि आपका स्कोर कितना रहा और क्वेश्चनों का स्तर किस तरीके का रहा, क्या आपको क्वेश्चनों का लेवल सही लगा है या फिर नहीं, मुझे ज़रूर बताएं ताकि मैं अपने आप को और ज़्यादा इम्प्रूव कर पाऊँ। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊं तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।